नमस्कार स्वागत आपका नीजोल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पार्विट्या की खबरों का रुख कर लेते हैं बृदान मंतरी नरेंद मूदी पैरा ओलम्पिक खिलारों के सौदेश लोटने परन की मेजबानी करेंगे और आज उनसे मुलाकात करेंगे बता देए जोरान खिलारों को समय देने के लिए केंडिये खेल मंतरी अनराक ठाकुर ने पीएम मोदी की प्रश्रोंस्त की और ठाकुर ने कहा कि दान मंतरी ने ओलम्पियन की भारत लौटने पर मेजबानी की थी वहीं पेरा ओलम्पियन के लोटने पर भी ऐसा कर रहे हैं वहीं अनुराग ठाकुर ने इसके साथ ही सभी राश्ट्रे खेल महासंगों से 2024 और 2018 में 28 में होने वाले ओलम्पिक खेलों के लिए भी बड़ी योचनाय पनाने के लिए कहा है ताकि भारत आगे भी अपनी सिती में सुधार कर सके के लिए मोटिवेट भी वो करेंगे तो बता दें पियम मोदी पैरा उलम्पिक खिलाडियों की मेजबानी करेंगे और ऐसे में अपसे थोड़ी ही देर बाद पियम मोदी सभी पैरा उलम्पिक खिलाडियों से मुलाकात करने वाले हैं हाला कि इससे पहले बता दें ऑलम्पिक के खिलाडियों से भी पियम मोदी ने मुलकात की थी उनको बुलाया था अपने आवास पर एक पाठी की थी ऐसे में आज फिर से दोबारा से सभी पेरा ओलम्पिक खिलाडियों की मेजवानी भी पियम मोदी कर रहे हैं और ऐसे में लगातार जो है पियम मोदी खिलाडियों का जब अपने देश वापस लौट आए हैं पैरा उलम्पिक के खिलाडी तो ऐसे में उनसे आज मुलाकात पियम मोदी करने वाले हैं चलिए हमारी ब्यूरो चीफ रूबी सिर्दिगी जादर जानकारी के साथ हमारे साथ जुड़ चुकी है रूबी आज पियम मोदी सभी पैरा उलम्पिक खिलाडियों से मुलाकात करने वाले हैं किती देर बाद ये कारक्रम होगा क्या कुछ अपडेट है पारो कारक्रम की जो समय बताई गई है वो तकरीबन 1011 की बीच में बताई गई है इस थोड़ी दिन में काईकरम शुरू हो जाएगा और इसके साथ के साथ ये भी कह सकते हैं कि पियम जो है वो खिलाडियों का शुरू से ही सम्मान देखते चले आ रहे और लगतार ऐसे कई उलम्पिक को या फिर पुराने जो भी खिलाड़ी है उन लोगों को बुला बुला को लोने मुलाबाते करी है और आज भी जो उनका प्रोगाम है इस तरीके से यहां पर जो ऑउनाइज किया गया है उसमें पियम खुद पहुंचेंगे और सम्मान देंगे और बतादू की समय जो निधारित किया गया है उसमें तकरीवन 10-11 के बीच में सारी खिलाड़ी तो 10 बज़े ते किया अरंदर पहुंच आएंगे लेकिन जो परभान मंत्री है उनका पहुंचने वज़ों समय है तकरीवन 10-11 के बीच के अंदर है बिलकुल रूबी और देखे इससे पहले की बात कर ली जाया जो ऑलम्पिक के खिलाड़ी थे उनसे भी पियम मोदी ने मुलकात की थी आज भी वो पैरा ऑलम्पिक के खिलाड़ीों से मुलकात करने वाले हैं तो ऐसे में उतसा जो है वो खिलाड़ीों का पियम मोदी लगा या खिलने जाते हैं अपने टुइट के जरीए भी वो साही करते हैं पिलाड़ी को क्योंकि भारत सम्मान बढ़ाते हैं तो ऐसे में बिल्कुल खिलाड़ी हो या फिर नायक हो या नायका हो उन लोगों को उसाहित करने के लिए उनके हर्ष वधन करने के लिए खुद मुलाका करते हैं और प्रीट खिलावा सम्मान बढ़ा रहा है अपनी जो जीत है उस पर कभी खमंद मत करना तो समय समय पर राई देते रहते हैं कि अगर आप जीत रहें तो इस चीज़ को घमर्ड में मत तब्दील होने देना भारत के लिए और अभी आपको खेलना है भारत के तरफ से अभी और माहत दर्शन करना है साथी साथ प्रधान मंतरी खुद बोलते हुए नजर आते हैं कि उनको खेल को लेका खासा हर्श रहता है उनके अंदर और सबसे जादा वो इस बात को लेकर खुश रहते हैं कि भारत ता जो खेलाडी मान बढ़ा रहा है खासतों से बाहर के देशों में जाके तो इसके लिए वो खास तोर से खिलाडियों की प्रिक खुद थप थपाते हैं और उनको मैडल हो या पुरुषकार के तरीके में जो भी उनको गित देना होता है उसको साथ बुला के सम्मान के साथ उनको दिया जाता है खाना साथ भी आज जो ये कारकरम होने वाला है अपसे कुछी देर तो क्या कुछ और इसमें खास होने वाला है क्या सिर्फ मुलकात होगी या कुछ और खास कारकरम भी रखा गया है अक्सर ये देखते हैं कि खिलाडियों के बीच में बिलकुल फ्रेंक नजर आते हैं खुद उन लोगों के साथ हस्ते बोलते नजर आते हैं कोई बीच में ऐसा कोई बंदा नहीं होता कि सिक्योटी नहीं होती है कि इनको रोके खिलाडियों के बीचों बीच में रहते हैं सा होता है तो आज भी माना जा रहा है जो पुरवाम हो रहा है इसमें भी सारी खिलाडिया इखटा होंगे और फिर से एक बार नरेन मोदी उन लोगों के बीच में रहेंगे और इस अपीड को थप थपाएंगे उसाथ में उनको प्रिस्क्त किया जाता है उसका भी ऐलान करते है जी चलिए रूबी आपका बहुत बहुत शुक्रिया स्वाम जानकारी के लिए तो बता दे आज पैरा ओलंपिक खिलाडियों से अपसे कुछी देर बात पीम मोदी जो हैं को मुलकात करने वाले हैं और ऐसे में लगातार पीम मोदी खिलाडियों को मोटिवेट करते उन्हे चाहे वो ओलंपिक के खिलाडी हो और अब चाहे वो पैरा ओलंपिक के खिलाडी ही क्यों ना हो लगातार पीम मोदी बधाई जो है जीत क्योंने देते नज़र आते हैं वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये उनसे बात चीत करते हैं फोन पर बधाई देते हैं लेकिन अब जब सभी खिलाडी भारत वापस लोता हैं तो पीम मोदी उनसे आज ये खुद मुलकात करने वाले हैं उत्रप्रदेश के उप मुख्य मंत्री केशर प्रसाद मौरे ने जाखन विदानसभा में नवास पढ़ने के लिए एक कमरा अवंटित होने और समाजवादी पाच्छी के विधायक इरफान सुरंग की द्वारा उत्रप्रदेश विदानसभा में इसके वास्ते ऐसी ही प् प्रसाद मौरे ने जाखन की तरहा उत्रप्रदेश के विधानसभा में भी नवास के लिए अलग कक्ष बनाए जाने पर मौरे ने कहा कि निकत वविश्य में उत्ता प्रदेश में इसकी कोई संभाबना नहीं है सपाविधा की मांग को के सवार पर उपमुखे मंत्री ने कहा कि इतुस्टी करन की घट्या राज़नीती है और इस तरह की राज़नीती करने का काम बंद होना चाहिए और इससे न देश को न प्रदेश को और नहीं जनता को कुछ हासिल होने वाला है ऐसे में विदान समा में नमाज कक्ष पर जो है केशर प्रसाथ मौरे ने ये बाते कही हैं और कहा है कि इतुस्टी करन की घट्या राज़नीती है प्रियागराज में भी डेंगू का प्रकोप लगाता बढ़ता जा रहा है ऐसे में बुद्वार को एक MBBS 14 समेथ 11 नए संकवित मरीजों में डेंगू की पुष्टी हुई है जिहां जाज रिपोर्ट के अधार पर सभी का इलाज शुरू कर दिया गया है और ऐसे में जिले में अब तक टेंगू के 60 से زजादा बामले सामने आ चुके हैं तो बता दे लगातार संगम नगरी में भी डेंगू का कहर जो है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और अब तक 60 से जजादा मामले सामने आ गए हैं लगातार यूपी के कईजिलों में जो डिंगू के मामले हैं वो अपना कहर बरपारा के ख्याओं बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं आगरप पुलिस को बड़ी सफलता मिली है जिहां बता दें कि ड्रग माफिया और शराब माफियाओं के संपत्ती को पुलिस ने कुर्क कर लिया है और इस जनान कमला नगर थानश्रित में ड्रग माफियाओं से 6 करोर 16 लाग की संपत्ती जब की कही है वहीं पुलिस की ओर से लगता शराब माफियाओं पश्चे कंजो कसते हुए पुलिस को ये सफलता मिली है और आगरप स्सपी मुनिराज की ओर से कारवाई की गई है तो बता दें आगरा में पुलिस को ये बड़ी सफलता मिली है और ऐसे में ड्रग्स माफियों के खिलाब कारवाई की गई है और ऐसे में बता दें कि ड्रग्स माफियों शराब माफियों के संपत्ति जो हैं वो कुर्क कर ली गई है अब खबर आगरा से है जहां नीजी हॉस्पिटलों के खिलाब कारवाई की तयारी की जा रही है जी हाँ आपको बता रहे हैं कि इसमें डेंगू मरीजों की सूशना छुपाने वाले अस्पिताल के खिलाब कारवाई की जाएगी जिसमें नोटिस के बाद FIR दर्च होगी और इस कारवाई के लिए की गई दस डॉक्टरों की टीम जो है वो बनाई गई है और ऐसे में जिसकी चांतकारी सीमो डॉक्टर अरुन श्रीवासब ने दी है तो बता दे नीजी अस्पितालों पर कारवाई जो है आकरम में अब वो की जाएगी डिंगू मरीजों की सूचनत शुपाने का आरोप है जिस पर ये पूरी कारवाई जो है की जाएगी कर पूरा मामला है जहां पान नीजी हॉस्पितल के खिलाफ अब कारवाई होगी और बता दें के कारवाई के जो वज़ा है वो ये है की डिंगू मरीजों की सुचनत शुपाने का आरोप जो है वो नीजी अस्पितलों पर लगा है जिसको लेकर कारवाई की जाएगी और कारवाई करने के लिए डॉक्टरों की टीम जो है वो भी बना दी गई है और ऐसे में इसकी जानकारी जो है वो CMO डॉक्टर अरुन श्रिवासब दे दी है तो लगातार बता दें यूपी के तमाम जिले से हैं जहां पर ये डेंगू का कहर जो है वो देखने के लिए मिल रहा है लेकिन ऐसे में आगरम एक मामला ये निकल कर सामने आया है जहां पर नीजी हॉस्पिटलों पर जो है मामले चुपाने का आरोप लगा है और ऐसे में आगरा के थाना इत्मात पुर इलाके में अक्याद बनमाशों ने बाइक सवार को नैश्रल हाईवे पर दिन दहाडे गोलियों से भून दिया इस दोरान बाइक सवार की मौके पर ही मौत हो गई और सुचना पर पहुंची पुलिस से यूवक के शब को पोस्ट मौटम के लिए भिज़वा दिया है फिलाल मामले की अब जांच की जा रही है तो आगरा का पूरा मामला है जहां पर आपको बता दें कि बदमाशों ने दिन दाहारे यूवक को गोली मार दी और अब इस पूरे मामले में जो है पुलिस जांच कर रही है और यूवक के शब को पोस्ट मौटम के लिए भिज़ दिया है पता दिन लगता यूपी में अपरात का ग्राथ जो है वो बढ़ता जा रहा है ऐसे में अब जो है वो दिन ख़वर पौडी जिले के विकास खंज पावो के बुरांशी गाउंग में जन में सैनिक मंदीब सिंग नेगी शरही तों गए हैं उनके शरीर पर गोली पाई जाने की सूचना दी कई लेकित गोली कब और कैसे लगी इसकी जानकारी अभी नहीं मिल पाई है इधा मंतरी जॉक्टर धन सिंग रावत ने शोशल मीजिया पर लिखा कि पावो ब्लॉग बुरांशी गाउंग के निवासी मंदीब सिंगनेगी की शहित होने की दुखत सूच्रा मिली है यह सुच्थुन कर बेखत आहात पहुँचा है और भारत मा के लाटले मंदीब सिंगनेगी को विनम श्रधांशली अर्पित करता हूँ इच्वा परिवार जनों को ये दुख सहने की शक्ती प्रदान करें साथ ही आपको बता दें कि अब मंदीब का जो पार्तिफ चली है वो उनके गाउं भी पहुँच चका है और ऐसे में गाउं में जो है सेलाप उमर पड़ा है हर कोई आख्री जो है बार उनको देखना चाता है अंतिम दर्शन करना चाता है और शुर्धांजली जो है उन्हें देना चाता है वही परिवार की बात करें तो मंदीब के शहिद होने से परिवार का बुरा हाल है रोरोकार उत्रप्रदेश के मुख्य मंतरी योगी आदितिनाद के ग्रह जुनपत गोरखपुर के बकल का जुला बसी जिले में लेक पालो द्वारा खुले आम खूस लेने का कई वीडियो वारल होने के बाद भी अभी तक उन लेक पालो पर कोई कारवाई नहीं हुई है पताने मुआफ़द दल्वाने के नाम पर लेक पाल खूस लेते पूटो और वीडियो जो है उनकी काफी बारल खूच रही है ऐसे में लेक पाल के खिलाब कारवाई को लिकर समाज से भी चंद्रमणी पांचे ने उपजिलादिकारी खरया से शुकायत की है कि शुकायत के बाद भी किसी तरह की कोई कारवाई नहीं हुई वहिँ चंद्र मणी पांचे ने उपजिलादिकारी खरया से लिकर शुकायत कहा खी है और कहा है कि अगर कारवाई जल से जल नहीं हुई तो उसको लेकपाल के खिलाब तो तहसील खड़िया के सामने आमरण अंशन पर बैच जाएंगे तो ऐसे में बता दें लेकपाल के घूस लेने के मामले जो है वो लगाता यूपी के तमाम जलो से सामने आ रही है लेकिन ऐसे में उन पर कारवाई नहीं की जा रही है लेकपाल के घूस लेने के मामले हैं वो लगाता सामने आ रहे हैं लेकिन उसके बाद भी वीडियो पोटो वारत होने के बाद भी प्रसाशन की तरफ से कोई भी कारवाई जो है वो नहीं की जा रही है ऐसे में अब जो है वो कारवाई करने की बात की जा रही है आपको बता दें के लेकपाल के घूस लेते फोटो वीडियो काफी बारल हो गए हैं और ऐसे में लेकपाल के खिलाफ कारवाई को लेकर समात से भी चंद्रमणी पांचे ने उपजिलादिकारी हरहिय से श्रिकायत की है लेकिन श्रिकायत के बाद भी किसी तरह की अभी भी कोई कारवाई नहीं की गई याने कि एक तरफ तो देखें साचन के तरफ से कहा जाता है कि यूपी में ब्रस्चार जो है वो नहीं है लेकिन जो अधिकारी है जो लेकपाल है वो इस तरह से घूस लेने से अभी भी बाज नहीं आ रहा है सरकार जो है सकती दिखाती है लेकिन उसके बावजूद भी ये लेकपाल के तमाम वीडियो और फोटो जो है आई दिन बारल खुत रहते हैं लेकिन उसके बाद भी उन पर कोई भी कारवाई जो है वो नहीं की जाती जिसलिए इन लेकपालों को शह मिलती है और इसी शहर पर वो जो है लगातार लोगों से आम जनता को परिशान करते हैं और लगातार उनसे घूस लेते रहते हैं कानपुर देहार जिला प्रसाशन के और से लोगों को कई सरकारी होश्माओं की जारकारी देने के अलावा अन्य जरूरी कामों के करने के लिए 8 सितंबर को राज़पुर ब्लॉक में शिवर का आयजिन किया गया था जिसको लेकर ब्लॉक प्रमुक राकेश कटियार ने कैम्प लगारे से पहले सान का दौरा किया जहां पर लोगों के फॉर्म भरे गए और यहां पता दे कैम्प सुबा साड़े नौ बजे से शाम चार बजे तक चलाया गया था और कैम्प के शरगुन योजना पॉरहापा पेंशन रसोई गैस कनेक्शन गरीबों को मकान बनाने मन्रेगर जैसे कई स्कीमों के लिए काउंटर भी लगाए गया था जो है ये शिवर लगाया गया था और ऐसे में लोगों को कल्यानकारी योजनाओ की जानकारी जो है वो दी गई थी जो किसानों की सिम्स्याइएं उसका निराकराऊ एक पॉस्चान गराएं जो ठॉस्हान की बात कहीं जी इस берß जिसमें 30-40 बच्चों का फाम बढ़े गए बिटलांग पे ओवीशी का अलगों 40-50 फाम बढ़े गए अर्प शंकर के 20 लग फाम बढ़े गए जो सम्मान किसान सम्मान निदी है जो मादनी मोडी की का इसके चली जा रही है उसमें कहीं भी किसी का पैसा कहीं जा रहा किसी का बहुत बढ़े हुगा है आंगे भविश्यू की होता रहेगा इसा उनने अस्वासन दिया है और नानी सदक्ति कड़ा पर भी बहुत बढ़ा जोड़ दिया गया चलिए कानपुर से हमाई सम्मान आता आशीश हमाई साथ जुट चुके हैं आशीश कर गे जो है शिवर लग गया था कानपुर में लोगों को कल्यानकारी योजनाओं की जादकारी दी गई थी और क्या कुछ इशिवर में किया गया था आशीश क्या सुन पा रहे हैं आप मुझे शायर लगता आशी से संपर्ख हमारा तूट गया है तो कानपुर में छिवा लगाय गया था जहां पर लोगों को कल्यानकारी योचनाओं की जानकारी दी गई थी और ऐसे में कैम्प में शरगुन योचनाओ, पुरहपा पेंशन, रसोई कैस कनेक्शन, करीबों को मकान बनाने मन्वरेगा जैसे कई स्कीमों के लिए काउंटर जो है वो लगाय गए थे इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलाल के लिए इतना ही आप देखते रहेए नियूस वाल इंडिया आट जीए